सोलन में भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर राजश कश्रुप ने हार्ग स्विकार करते हुए कॉंग्रेस प्रत्याशी करना धनीदान शांडिल जो रिष्टे में उनके ससूर है उनको जीतने पर बधाई दी सोलन में हुआ ये चुनाव बेहत अनूठा और अनोखा था क्योंकि सुनाव में भाजपा और कॉंग्रिस की तरफ से ससूर और दमात को चुनाव में उतारा गया था दोनोंने सुनाव को बेहत सहजता से लिया और एक दूसरे पर कोई दीखी टिपनी किये बगयर इस सुनाव को लड़ा राजपा प्रत्याशी डॉक्टर राजपा राजपा ने कहा कि उनकी हार का सबसे बड़ा कारण OPS रहा है अगर सरकार OPS को गंभीरता से लेती तो वह अवश्यत जीत हासिल करते उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने OPS के मुद्दे को बहुत अच्छी तरह से भुनाया और यही वज़ा है कि वह जीत हासिल करने में काम्याब भी रहे उन्होंने कहा कि वह अपनी हार से विचलित होने वाले नहीं है हताश और निराश जैसे शब्द उनके शब्द कोश में नहीं है वह फिर से एक नई जोश के साथ सोलन के लोगों के बीच में जाएंगे और समाज की भलाई के लिए कारे करते रहेंगे उन्होंने कहा कि वह जोनता के बीच रहे इसलिए उनकी हार का मार्शन बहुत कम रहा आने था ये अंतर बहुत अधिक होता इस मौके पर उन्होंने सभी मंदाताओं का उन्हीं वोट डालने के लिए घन्यवाद किया ग्रामीन को या हमारे जो शेहर में जितने भी हमारे नागरिक है उनको कोई सुविदा की जूर्थ हुई दमने उसको पूरी करने की कोशिश की यह ठीक है कि मुद्दे तो कई है और कई और भी फैक्टर्स है जो पीछे रहने के हैं हमारा जो है जो हमने कल्कुलेट किया था कि हम लगबग तीन जार चार जार वोट से जीतेंगे तो यह रिवर्स हो गया और मुझे लगता है इसमें और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं पार्टी स्थर पे जो है डिसकस करेंगे उसके बाद जो है उसको देखेंगे हताश जैसा शब्द तो हमारी डिक्शनरी में है नि हम तो और पूरे जोर के साथ जो है जो हमने समाज कारे करने की जो पिछले पांच वर्ष पहले हमने प्रण लिया था उसको हम जारी रखेंगे और जैसा मैंने कहा कि हम अब क्यूंकि ऑपोजिशन में है तो ऑपोजिश करेंगे हताशा की कोई जो है किरन या कोई भी शब्द जो है यहां है नहीं हम आगे जो है पूरी तरह से जो है कंटीनू रखेंगे अपना कारे जो कर रहे हैं और अभी भी हम पिछली बारह में 25,000 बोट मिले थे अब हम 26 से भी आगे गये वोट नंबर ऑबोट तो बड़ है लेकिन हार जीत इश्वर के हाथ में है हमने अपना परिश्रम किया मेहनत की मेहनत का पल आज नहीं तो कल जिरूर मिलेगा